Hello everyone and welcome to my channel. उम्मीद है आप सब अच्छे से होंगे। आज एक sweet dish बनाते हैं। ये मैदे से बनती है और बहुत ही टेस्टी होती है, तो इसको बड़े और बच्चे सारे बहुत पसंद करके खाते हैं। तो आइए देखते हैं इसको हम कैसे बना रहे हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले 1 कप मैदे में 2 टेबलस्पून घी डाल के डो बना लेंगे। इसके बाद इसकी एक मीडियम साइज़ की हम पूरी बेलेंगे और उसमें अच्छी तरह से घी की कोटिंग कर देंगे, जिस तरह से हम कर रहे हैं यहाँ पर आप देख रहे हैं हमने बहुत अच्छी तरह इस पर घी लगाया है। और इसके बाद एक तेज़ नाइफ़ से हम इसकी कटिंग करेंगे। दोनों तरफ के सिरे जुड़े रहेंगे, बीच से कटिंग करेंगे बस। इसके बाद दोनों सिरे पकड़कर हम धीरे धीरे इसको फोल्ड कर लेते हैं। अच्छी तरह से फोल्ड करेंगे धीरे धीरे, जिससे कि ये आपस में जुड़ी भी रहेगी और टूटेगी भी नहीं। तो देखिए इस तरह से पूरी फोल्ड हो गई है। और एक दो बल इसको देने के बाद इसको हम इस तरह से दोबारा से फोल्ड कर लेते हैं। अब ये एक लोई की फॉर्म में आ गया है, तो इसको हम इस तरह से करके हल्के से बेलन से बेलेंगे और जो ये बचा हुआ है इसको हम पीछे फोल्ड कर देंगे। हल्के हाथों से करेंगे और इसके बाद इसमें हम हल्का सा बेलन चलाएंगे। ज़्यादा बड़ा नहीं करना है इसको, ना इसकी परतें ख़राब हों, ये भी ध्यान रखेंगे। तो बस ये बन गया है। देखिए इसमें सारी परतें दिखाई दे रही हैं और ये बहुत ही अच्छा बना है। अब इस तरह से हम सारे बेल लेते हैं। अब इनको हम फ्राई कर लेते हैं। तो हमने यहाँ पे एकदम स्लो फ्लेम रखी है और 5 से 6 मिनट तक इनको स्लो फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। ये अपने आप ही तैर के ऊपर आ जाएंगे। जब ये फ्राई हो जाएंगे थोड़े से, इसके बाद ही हिलाना है। तो देखिए सारी परतें इस तरह से खुल जाएंगी। अगर आपने फ्लेम तेज़ कर दी शुरू में तो ये बिल्कुल अच्छे नहीं बनेंगे और अंदर से कच्चे रहेंगे। अब देखिए इनका कलर चेंज होने लगा है, तो थोड़ा सा तेज़ ब्राउन कलर हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसको निकालेंगे। अंदर तक एकदम अच्छे से कुक हो जाएंगी और कोई कच्चापन नहीं रहेगा। तो अब इनको निकाल लेते हैं। ये डार्क ब्राउन हो गई हैं। इसी तरह से सारे बैच हम बना लेंगे और फ्राई कर लेंगे। तो देखिए सारी बहुत ही अच्छी बनी है और सारी अंदर तक अच्छी तरह से कुक हो गई हैं। इसके बाद इनको हम शुगर सिरप में डालेंगे। शुगर सिरप बनाने के लिए हमने 1 कप शुगर ली थी और हाफ कप पानी और 5 मिनट उसको हमने मीडियम फ्लेम पे पका लिया था। तो ये अभी गर्म है, इसमें हम डाल देते हैं। 3 से 4 मिनट तक डाले रहेंगे और उसके बाद निकाल लेंगे। बहुत देर तक इसमें हमें नहीं डालना है। और जब इस पर अच्छे से कोटिंग हो जाएगी शुगर की तो इसको हम निकाल लेते हैं। और सारे हमने इसी तरह से करके निकाल लिए हैं। तो ये बहुत ही टेस्टी बनी है और आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। तो आप इसको बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में बताइए कैसी बनी है आपकी। और चैनल पर नए हैं तो Subscribe करके जाइए। वीडियो पसंद आए तो Like करिए। तो देखिए ये कितनी टेस्टी लग रही है, जितनी देखने में अच्छी लग रही है उतनी खाने में टेस्टी है।
आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं और ये ख़राब नहीं होगी। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किसी नई recipe के साथ। तब तक अपना बहुत ख्याल रखें।